नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Bihar Board Matric Compartmental परीक्षा का admit card हुआ जारी। बिहार से उत्तर प्रदेश, कोलकाता और झारखंड जाना होगा आसान। आनंद मोहन की रिहाई पर सीएम नीतीश का बयान। बिहार में चल रही जाति गणना पर सुप्रीम कोर्ट ने की सख्त टिप्पणी। एलएसजी के जीत के पीछे का राहुल ने बताया राज। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Bihar Board Matric Compartmental परीक्षा का admit card हुआ जारी। अगर आप भी Bihar Board Matric Compartmental परीक्षा देने वाले हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा मैट्रिक कंपार्टमेंटल सह विशेष परीक्षा 2023 का admit card जारी कर दिया गया है। छात्र admit card को आधिकारिक website secondary dot Bihar board online dot com पर जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। बता दें कि इस परीक्षा का इंटरनल असेसमेंट 6 से 8 मई तक आयोजित किया जाएगा। वहीं सैद्धांतिक परीक्षा 10 से 13 मई तक आयोजित की जाएगी। समिति की ओर से बताया गया है कि अगर छात्रों को admit card download करने में किसी भी प्रकार की परेशानी हो रही है तो वह हेल्पलाइन नंबर शून्य छह एक दो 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 तीन दो शून्य सात चार पर फोन कर अपनी परेशानी को सुलझा सकते हैं। Admit card download के बाद विद्यालय की ओर से हस्ताक्षर और मुहर के साथ स्टूडेंट्स को admit card दिए जाएंगे ताकि विद्यालय में आयोजित होने वाले इंटरनल असेसमेंट परीक्षा और सैद्धांतिक परीक्षा में कोई परेशानी न हो। बिहार से उत्तर प्रदेश, कोलकाता और झारखंड जाना होगा आसान। परिवहन विभाग की ओर से लोगों की सुविधाओं को देखते हुए बिहार के कई जिलों से उत्तर प्रदेश, कोलकाता और झारखंड के लिए 120 बसों के परिचालन की शुरुआत की जाने वाली है। बता दें कि सभी बसों का परिचालन अगस्त महीने से शुरू कर दिया जाएगा। इसके लिए परिवहन विभाग के द्वारा जिलों से अगले महीने से आवेदन लिया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बसों के परिचालन शुरू होने के बाद इसका रूट विभाग के स्तर से तय किया जाएगा। वहीं बसों के परिचालन पर विभाग का नियम भी लागू रहेगा ताकि लोगों को किसी प्रकार की परेशानी का सामना न करना पड़े। बता दें कि विभाग के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार बिहार की राजधानी पटना समेत मुजफ्फरपुर, पूर्णिया, भागलपुर, गया, जहानाबाद, शिवहर, भोजपुर सहित अन्य जिलों से परिचालन करने को लेकर प्रस्ताव तैयार किया गया है। बिहार में चल रही जाति गणना पर सुप्रीम कोर्ट ने की सख्त टिप्पणी। बीते दिन सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीश एम आर शाह और न्यायाधीश जे बी पारदीवाला की खंडपीठ के द्वारा बिहार में चल रही जाति गणना पर रोक लगाने की मांग वाली यूथ फॉर इक्वालिटी की याचिका पर सुनवाई की गई। बता दें कि इस दौरान याचिकाकर्ता की ओर से पेश वरिष्ठ वकील मुकुल रोहतगी के द्वारा कोर्ट के सामने कहा गया कि जातिगत जनगणना मई महीने तक पूरी हो जाएगी। ऐसे में अगर याचिका पर तत्काल सुनवाई नहीं की जाती है तो उसका कोई मतलब नहीं होगा। वहीं दोनों पक्षों की दलील सुनने के बाद पीठ के द्वारा कहा गया कि इस मामले की तत्काल सुनवाई की मांग हाईकोर्ट से कर सकते हैं और हाईकोर्ट तीन दिन के अंदर याचिका पर अंतरिम आदेश जारी करेगा। साथ ही खंडपीठ ने हाईकोर्ट के फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में याचिका दाखिल करने की अनुमति दी।
जाने कितना रहेगा बीपीएससी सहायक परीक्षा का कट ऑफ। बीते दिन हुए बीपीएससी सहायक परीक्षा में चौवालीस रिक्तियों के लिए छियासी हजार अभ्यर्थियों के द्वारा आवेदन किया गया था, जिसमें से परीक्षा देने के लिए केवल बत्तीस हजार अभ्यर्थी शामिल हुए, यानी कि इस प्रकार केवल अड़तीस फीसदी अभ्यर्थी उपस्थित रहे। वहीं एक्सपर्ट्स को कहना है कि इस परीक्षा का अनारक्षित वर्ग का कट ऑफ मार्क्स एक सौ पच्चीस तक जा सकता है। हालांकि कट ऑफ मार्क्स को लेकर कोई आधिकारिक सूचना नहीं दी गई। हालांकि कट ऑफ मार्क्स को लेकर अब तक कोई आधिकारिक सूचना नहीं दी गई है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बीते दिन हुए इस परीक्षा में परीक्षा के अलग अलग खंडों के लिए प्रति खंडवा एक पुस्तक की दर से तीन पुस्तकें छात्रों को ले जाने की अनुमति दी गई थी। इसके बावजूद भी कई अभ्यर्थी परीक्षा केंद्र पर बिना पुस्तक के ही नजर आए। एनएमसीएच के लापता डॉक्टर की बेटी ने जन्मदिन पर लिखा भावुक पत्र। आज एनएमसीएच के लापता डॉक्टर संजय कुमार की बेटी श्रेयसी समृद्धि का जन्मदिन है। ऐसे में आज उनकी बेटी के द्वारा उनके नाम सोशल मीडिया पर एक भावुक पत्र लिखा गया है, जिसमें उन्होंने कहा है कि पापा, जन्मदिन पर सबसे पहले आप आशीर्वाद देते थे, आप कहाँ हैं? इसके साथ ही उस पत्र में डॉक्टर की बेटी ने यह भी लिखा है कि हर साल मैं और मेरे पिता उनतीस अप्रैल को मेरा जन्मदिन मनाते हैं। हर साल अपने जन्मदिन पर मैंने जिस पहले और आखिरी व्यक्ति से बात की है वह मेरे पिता हैं। मुझे नहीं पता कि वह कहाँ हैं और किस हाल में है, और मुझे यह भी नहीं पता कि किसके पास उनकी जानकारी होगी, लेकिन पुलिस को अब तक कोई सुराग नहीं मिल पाया है, इसलिए मेरे पिता को खोजने में आपको भी हमारी मदद करनी है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि डॉक्टर संजय कुमार पिछले दो महीने से लापता हैं और अब तक उनकी जानकारी पुलिस के द्वारा भी नहीं लगा पाई गई है। अब पुलिस की उम्मीदें केवल नेवी पर टिकी हुई हैं। आनंद मोहन की रिहाई पर सीएम नीतीश का बयान। बिहार के बाहुबली और पूर्व सांसद आनंद मोहन की रिहाई होने के बाद राजनीतिक गलियारों में सरगर्मी बढ़ी हुई है। वहीं अब इस मामले को लेकर बीते दिन यानी कि शुक्रवार को बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा अपनी पहली प्रतिक्रिया दी गई है। उन्होंने कहा कि आनंद मोहन की रिहाई नियम कानून के तहत की गई है और एकदम सही तरीके से हुई है, तो हंगामा क्यों हो रहा है। उन्होंने कहा कि इतने लोगों को जेल से छुट्टी मिलती है तो एक आदमी की रिहाई पर जो बात की जा रही है इसमें कौन सी ऐसी बात है। इस बारे में राज्य के मुख्य सचिव के द्वारा कल ही सारी बातें पहले ही बता दी गई थी। यूपी बिहार के बाद केजरीवाल पर नेहा का तंज। बिहार की मशहूर काबा फेम नेहा सिंह राठौर के द्वारा इस बार दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल पर अपने गाने के द्वारा तंज कसा गया है। इस गाने की मदद से नेहा सिंह राठौर कहना चाहती है कि मैंने ऐसी मरम्मत कभी नहीं देखी है। दरअसल नेहा सिंह राठौर के द्वारा केजरीवाल के बंगले को लेकर उन पर निशाना साधा गया है। मालूम हो कि इससे पहले वह बिहार और यूपी की सरकार पर निशाना साध चुकी हैं। इसके अलावा नेहा सिंह राठौर बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी और गुजरात चुनाव के दौरान दिल्ली के सीएम पर निशाना साधा था। इस गाने की मदद से नेहा सिंह राठौर अरविंद केजरीवाल पर तंज कसते हुए कहती हैं कि एक मफलर वाले का बंगला चमक रहा है और वह दो हज़ार तेरह में किए गए अपने सभी वादे को भूलकर अपना रंग भूल गया है। उन्होंने कहा कि अरविंद केजरीवाल आम आदमी की बात करने आए थे, लेकिन आम आदमी का हक मारकर खास हो गए हैं।
साइकिल की सवारी करेंगे बीजेपी अध्यक्ष Samrat Chowdhary. आज यानी कि शनिवार को बिहार भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष Samrat Chowdhary पहली बार अपना प्रदेश अध्यक्ष के तौर पर पदभार संभालने के बाद पार्टी के कार्यक्रम को लेकर बिहार के मुजफ्फरपुर पहुंचेंगे। बता दें कि उनके आगमन को लेकर पूरे शहर को पार्टी के झंडे व बैनर पोस्टर से पाट दिया गया है। वहीं कई जगहों पर तोरण द्वारा भी बनाए गए हैं। मालूम हो कि पार्टी नेताओं के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार 2024 चुनाव के लिए बनाई गई रणनीति के तहत पार्टी के बड़े नेता यानी कि Samrat Chowdhary आम जनों की तरह आज साइकिल से सड़कों पर यात्रा करने उतरेंगे। विभिन्न रास्ते में विभिन्न जगहों पर स्वागत के बाद Samrat Chowdhary मिठनपुरा स्थित आम्रपाली ऑडिटोरियम में मंगल कार्यकर्ता सम्मेलन को संबोधित करेंगे और फिर शाम पाँच बजे गरीबनाथ मंदिर में पूजा करने के बाद साइकिल यात्रा करते हुए जूरन छपरा स्थित पार्टी कार्यालय पहुंचेंगे और फिर जिला कोर कमेटी की बैठक के बाद वापस पटना लौट आएंगे। सिक्कों से तौले गए Chirag Paswan. कुछ दिनों पहले बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष Samrat Chowdhary को सिक्कों से तौला गया था। वहीं अब इस कड़ी में सांसद Chirag Paswan का भी नाम शामिल हो गया है। बता दें कि रोहतास के दनारा के सम्मोहित गांव में कार्यकर्ता के द्वारा सांसद Chirag Paswan को सिक्कों से तौला गया। वहीं इस दौरान Chirag Paswan के द्वारा बिहार सरकार पर निशाना साधते हुए कहा गया कि बिहार में नब्बे दशक के बाद से लगातार लालू यादव और नीतीश कुमार की सरकार है, लेकिन आज भी बिहार देश के सबसे पिछड़े राज्यों में शामिल है। उन्होंने कहा कि केवल विकास की लंबी लंबी बातें करते हैं, यहाँ जिन युवाओं को रोजगार चाहिए उन्हें लाठी दी जा रही है। वहीं पिछले तीस से अधिक सालों से यहाँ सिर्फ जात पात और धन की राजनीति हुई है, लेकिन उनका मानना है कि वह बिहार तथा बिहारी दोनों को पहले पायदान पर देखना चाहते हैं। जगदानंद सिंह का बागेश्वर धाम के धीरेन्द्र शास्त्री पर हमला। तेरह मई को बागेश्वर धाम के धीरेन्द्र शास्त्री अपने कार्यक्रम को लेकर बिहार की राजधानी पटना आने वाले हैं, लेकिन उनके पटना आने से पहले ही बिहार के राजनीतिक गलियारों में सरगर्मी बढ़ गई है। बता दें कि अब तेज प्रताप यादव के बाद आरजेडी प्रदेशाध्यक्ष जगदानंद सिंह के द्वारा भी धीरेन्द्र शास्त्री पर हमला बोला गया है। उन्होंने कहा कि धीरेन्द्र शास्त्री जैसे लोगों को जेल में रहना चाहिए और यह अफसोस की बात है कि वह बाहर है। उन्होंने कहा कि जिसको मन करता है वही बाबा बन जाता है। सभी लोग संत परंपरा को खराब करने की कोशिश कर रहे हैं। इसके साथ ही जगदानंद सिंह के द्वारा बीजेपी पर उन्माद बढ़ाने और समाज में तनाव पैदा करने के भी आरोप लगाए गए हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इससे पहले वन एवं पर्यावरण मंत्री तेज प्रताप यादव के द्वारा भी धीरेन्द्र शास्त्री को लेकर कहा गया था कि अगर वह बिहार में हिंदू मुस्लिम को लड़ाने आ रहे हैं तो उनको बिहार से वापस लौटना पड़ेगा और वे धीरेन्द्र शास्त्री का पटना एयरपोर्ट पर घेराव करेंगे। लालू यादव और नीतीश कुमार के बीच बीस मिनट तक हुई बातचीत। बीते दिन राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव अपने किडनी ट्रांसप्लांट के बाद लगभग नौ महीने बाद बिहार की राजधानी पटना आ चुके हैं। वहीं उनके पटना पहुंचने के करीब ढाई घंटे बाद शाम को बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और मंत्री विजय चौधरी लालू प्रसाद यादव से मिलने के लिए उनके राबड़ी आवास पहुंचे। इस दौरान कई मुद्दों को लेकर उनके बीच में बातचीत हुई। बता दें कि मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार लालू प्रसाद यादव और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के बीच करीब बीस मिनट तक मुलाकात हुई, जिसमें सीएम नीतीश के द्वारा कहा गया कि जब आप पटना आ गए हैं तो आगे और भी नेता से बातचीत किए जाएंगे, जिस पर लालू प्रसाद यादव ने कहा कि घबराने की कोई जरूरत नहीं है, सब ठीक हो जाएगा।
भाजपा सांसद राजीव प्रताप रूडी को पटना हाईकोर्ट ने दिया बड़ा निर्देश। पटना हाईकोर्ट के जस्टिस डॉक्टर अंशुमन के द्वारा भाजपा सांसद राजीव प्रताप रूडी के भाई सेवानिवृत्त एयर कमांडर रणधीर प्रताप की ओर से दायर आपराधिक याचिका पर सुनवाई करते हुए सांसद राजीव प्रताप रूडी को निर्देश दिया गया है कि वह भाइयों के बीच विवाद को आपसी सहमति से निपटाएं। बता दें कि इस बीच सीआरपीएफ की ओर से जवाबी हलफनामा दायर कर कोर्ट को बताया गया कि सांसद की सुरक्षा में तैनात अंगरक्षकों के द्वारा उनके भाई और उनकी पत्नी को नहीं पहचाना गया, जिसके कारण उन्हें घर में घुसने से रोक दिया गया। उन्होंने कहा कि सुरक्षा कर्मियों के द्वारा केवल गाइडलाइन का पालन किया गया है और जिस दौरान यह घटना घटित हुई उस दौरान सांसद घर में मौजूद नहीं थे, जिसके बाद कोर्ट के द्वारा सांसद के वकील को दो सप्ताह के भीतर जवाबी हलफनामा दायर करने का आदेश दिया गया और आपसी सहमति से मामले को निपटाने का कोर्ट के द्वारा सांसद को आदेश दिया गया। विपक्षी एकता की बैठक को लेकर सीएम नीतीश का बड़ा बयान। 2024 में होने वाले लोकसभा चुनाव को लेकर बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा देश के सभी विपक्षी पार्टियों को एकजुट करने की जी तोड़ कोशिशें की जा रही है। वहीं अब सीएम नीतीश के द्वारा विपक्षी एकता को लेकर एक बड़ा बयान दिया गया है। उन्होंने कहा कि हमारी सभी लोगों से बातचीत हो गई है, बस कुछ लोग अभी बाकी है जिसे बातचीत करनी बाकी है, जिसके बाद यह तय किया जाएगा कि किस स्थान पर बैठक की जाएगी। फिलहाल अभी पार्टियां कर्नाटक चुनाव में व्यस्त है। आपकी जानकारी के लिए बता दें, कुछ दिनों पहले ही विपक्षी एकता को लेकर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी और उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव से मुलाकात की थी। इस दौरान उनके साथ बिहार के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव भी मौजूद थे। वहीं इससे पहले मुख्यमंत्री तीन दिनों के लिए दिल्ली प्रवास पर भी थे, जहां पर उन्होंने कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे, राहुल गांधी, सीताराम येचुरी, अरविंद केजरीवाल समेत कई पार्टियों के प्रमुख से मुलाकात की थी। एलएसजी के जीत के पीछे का राहुल ने बताया राज। बीते दिन मोहाली में आईपीएल 2023 का अड़तीसवां मैच लखनऊ सुपर जायंट्स और पंजाब किंग्स के बीच खेला गया, जिसमें लखनऊ सुपर जायंट्स के द्वारा पंजाब किंग्स को बावन रनों से मात दे दी गई और इस जीत के साथ लखनऊ अब अंक तालिका पर दूसरे स्थान पर पहुंच गया है। वहीं इस जीत को हासिल करने के बाद लखनऊ के कप्तान केएल राहुल के द्वारा कहा गया कि खुशी है कि हमें जीत मिली, अब से हर मैच काफी अहम होगा। इस मैच से पहले हमें ब्रेक मिला था, हम उसके बाद फ्रेश होकर वापस आए। जब आप ऐसे पिच पर बल्लेबाजी करते हैं तो आपको शुरू में एक टोन सेट करने की जरूरत होती है, हमने वैसे ही बल्लेबाजी की। उन्होंने कहा कि विकेटों से परिचित होने से मदद मिलती है, हमारे पास मेयर्स स्टोइनिस जैसे खिलाड़ी मौजूद हैं। उन्होंने कहा कि थिंक टैंक जाकर सोचता उन्होंने कहा कि थिंक टैंक जाकर सोचता है और मैं समझने की कोशिश करता हूं कि वह क्या सोच रहे हैं। अगर यह हमें सूट करता है तो हम इसी योजना के साथ आगे बढ़ते हैं। जानिए आज बिहार में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। बिहार में आज यानी शनिवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव दो दो रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव शून्य दो रुपए प्रति लीटर मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ सात दशमलव नौ एक रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव छह चार रुपए प्रति लीटर मिल रहा है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव सात दो रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव दो छह रुपये और डीजल की कीमत चौरानवे दशमलव नौ सात रुपये प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन एक रुपये और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव शून्य चार रुपये प्रति लीटर है। बता दें कि बिहार में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव चार शून्य रुपये प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव शून्य चार रुपये प्रति लीटर की दर से मिल रहा है।
बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है नुन्नू गोलू कुमार, मृत्युंजय कुमार, बिट्टू कुमार राज, रवि शंकर, शंकर मुखिया, मुटुर रंगीला, मोहम्मद सकीर हुसैन, अजीत पोरस, सोहेल अंसारी, रंजीत मिश्रा, कौशलेंद्र कुमार सन्हा, बाबूलाल मरांडी, अनवर करीम खान, अर्जुन राम, नौशद राजा। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार नीतीश कुमार के विपक्षी एकता में किस प्रकार की मुश्किलें आ सकती है? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।